गर्मियों का सीजन आ गया है ऐसे में घरों में मुस्कीटोज भी आना सुरू हो गए है तो अगर आप तलास कर रहे हैं किसी अच्छे से मुस्कीटो रेकٹ की जिसमें की साल च्छे महने की वेरेंटी हो तो इसी तलास को खतम करने लेकर आ गया हूँ औरिवा के तरफ से आने वाला Electric Mosquito Racket जिसकी आज हम इस वीडियो में Unboxing और Review देखेंगे तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले covering पर बड़े बड़े अच्छरों में Made in India लिखा गया है यह Made in India प्रोड़क्त ही अच्छी बात है दूसरी इसमें दिया गया है कि Mosquito's, Cockroaches, Ant और Housefly को काफी easily kill कर सकता है इसके कुछ feature cover पर दिये गया है जिसे हम देखेंगे कि यह feature सही में है या सिर्फ cover पर लिखने के लिए ही काम आ रहे है यह First feature दिया गया कि यह Wall and Hanging है Extra line net size है, 2 switch protection है, ABS body है, LED indicator है, Mosquito killing switch है इसमें 6 महीने की guarantee दी गई है, अगले वीडियो में हम देखेंगे कि यह warranty क्या क्या चीज cover करती है कैसे damages में आपको warranty का profit होगा और यहाँ पर 100 उपीस case voucher inside the box लिखा गया है इसमें 100 आप किसी भी औरेवा के website पर जाकर किसी भी औरेवा के product ख़़देंगे तो उस पर आपको 100 उपीस का cashback आ जाएगा तो चलिए देखते हैं अंदर क्या है रैपर खोलने पर यह mosquito racket दिखती है जो कि blue और white काफी बहतरीन लग रही है देखने में color combination काफी बहतरीन लग रही है white और blue color combination में है उपर net दिए गया है जो कि यह protection के लिए है और इसके अंदर एक छोटा layer दिख रहा होगा उसमें current आता है यह आपको protection के लिए दिया गया है ताकि किसी का हाथ मना जाए इसके अंदर औरिवा की branding की गई है और जैसा कि cover पर लिखा हुआ था इसके net काफी normal size के mosquito racket से थोड़ा बड़ा है जो कि काफी बहतरीन लाज area cover करेगा अंदर में इसके black color के designing कुछ दिया गया है जो काफी बहतरीन लग रहा है normal local mosquito racket से काफी बहतरीन लग रहा है यहाँ पर white handle दिया गया है जिसकी color combination काफी बहतरीन है इसे प्रेस करकर आप mosquito मार सकते हैं इसे प्रेस करने पर यहाँ green light रहे जलेगा means कि आप mosquito racket working condition में है और आप mosquito end मार सकते हैं charging के लिए यहाँ charging जब recharge होगा तो यहाँ red light जलेगा इसके battery के लिए यहाँ पर battery easily यहाँ से आप battery निकाल सकते हैं यहाँ battery cover दिया गए यहाँ देख सकता है और इवा की battery लगा हुआ जो की 400 एमेच का battery है यहाँ पीजिली निकाल नहीं सकते हैं यह soldering से किया गया ताप इसे इसे replace कर सकते हैं बट आपको यहाँ soldering करना पड़ेगा इसे easily fit होता है यहाँ पर जैसा कि box में लिखा हुआ था यहाँ से आप वाल हैंगिंग कर सकते हैं और चार्जिंग के लिए इसी में pin दिया गया है जो कि आप ऐसे खोल कर charging लगा सकते हैं चार्जिंग हो जाने के वाद इसे बंद कर सकते हैं जो कि काफी बहतरी है wire वाले कहने का मतलब है कि एक racket आता है जिसमें कि वाहर USB के वाल के टाइप से उसी तरह का एक wire रहता है जो कि ठीक ठाक रहता है लेकि उसमें उसमें wire सम्हालने का जहनजल रहता है wire खो गया तो फिर wire का cost आपको एक टाप पे करना पड़ेगा बट इसमें इसी fit किया गया है तो इसमें खोने या ठीक से सम्हालने की कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पर green light आपको working condition में जलेगा red light जब आप recharge कर रहे हैं इसको तब red light जलेगा इसमें साफसाफ दिया गया है कि इसे 8 से full recharge करने के लिए 8 to 15 आवर लगते हैं जो कि काफी ज़्यादा है इतनी रहनी चाहिए ही इसके minus point है कि यह काफी ज़्यादा time लेता है चार्ज होने म आज की लिए बस इतना है अगली वीडियो में हम cover करेंगे कि यह यह रैकेट की warranty क्या-क्या damages cover करती है और इसके एक दो एक और मोडल आते हैं जिसमें की wire purpose वह दिये गया है जिसमें wire दिये गया है ति वीडियो को यही समाप्त करते हैं और मिलते हैं आपको अगली वीडियो में धन्यवाद है अगर आप जाना चाहते हैं एक ऐसे रैकेट की तरफ जिसमें की charging के लिए अलग से wire प्रोवाइड किया जाता हो तो आप सेम इसी designing के रैकेट जो की सेम औरिवा के तरफ से ही लाया गया है वो है ORMR027 जिसकी handle black है बाकि सारी features तेम है ORMR007 की तरफ जिसकी म अब बात आती है इसकी pricing की तो pricing इसकी कुछ इस परकार है कि ORMR007 की pricing 345 रुपीज है और ORMR027 की price 395 है जो की आपको local market में ORMR007 300 के लगभग easily मिल जाएगा और ORMR027 आपको 350 रुपीज के लगभग easily मिल जाएगा तो धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तक तक के लिए good bye